नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Success Classes में। जैसा कि आप लोग जानते थे हम लोग जो कि एस एस पांडे जी का जो बुक है सोशियोलॉजी ऑप्शन के लिए वो कवर कर रहे थे। तो अभी तक हमने देखो कल जो कि ऐतिहासिक भौतिकवाद देख लिया था, समझ लिया था डिटेल से इसके बारे में कि यह क्या है। यह दरअसल यही था कि आर्थिक व्यवस्था के आधार पर जो कि सामाजिक परिवर्तन हमको देखने को मिलता है। अर्थव्यवस्था में अगर परिवर्तन होता है तो समाज में भी परिवर्तन हमको देखने को मिलता है। इसी तरह से जो कि विभिन्न समाज का जो कि विकास हुआ है, ये हमने काफ़ी डिटेल से जो कि ऐतिहासिक भौतिकवाद में देखा था। तो आज जो ये टॉपिक है, आज वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक कह लो, ये कार्ल मार्क्स के चैप्टर में है, जो क्या है ऐतिहासिक भौतिकवाद का समकालीन संदर्भ, यानी कि वर्तमान समय में कैसे ऐतिहासिक भौतिकवाद, जो मार्क्स की थ्योरी ऐतिहासिक भौतिकवाद है वो कैसे जो कि अभी देखोगे आ, कैसे जो कि प्रासंगिक है, यानी कि अभी क्या इसका यूज है, क्या ये अभी देखने को मिलता है या फिर ये अभी देखने को नहीं मिलता है। तो इसी चीज़ को हम लोग डिस्कस करेंगे। और साथ ही देखो ये वाला टॉपिक इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगर कल को आपको पेपर में आता है कि कार्ल मार्क्स, जो हमारे कार्ल मार्क्स है, अगर पूछा जाता है कि कार्ल मार्क्स के सिद्धांतों की वर्तमान प्रासंगिकता क्या है, है या नहीं है या कितनी है, ये भी अगर क्वेश्चन आता है तो आप ये इस टॉपिक से ये भी दोनों डील कर पाओगे। तो चलो मैं आपको मोटा मोटा समझा देता समझा देता हूँ कि इसमें देखो हम दो आधार पे देखेंगे इनका आ, मार्क्स की जो थ्योरी है ऐतिहासिक भौतिकवाद, उसका समकालीन संदर्भ में दो आधार पे देखेंगे। पहला आधार क्या है कि जैसे देखो मार्क्स क्या बोलते हैं, मार्क्स बोलते हैं कि जो भी हमारे सामाजिक परिवर्तन होता है ना, हम पहला देखो हम देखेंगे क्या सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारण क्या है, इकॉनमी मानते हैं मार्क्स, ठीक है। तो पहला हम ये इसी बात को जो का विश्लेषण करेंगे, क्या सत्य, क्या ऐसा आज सच में है, देखने को मिलता है कि क्या इकॉनमी ही जो कि सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारक है, पहला तो ये देखेंगे। दूसरा ये इनका पॉइंट देखेंगे जो ये बोलते हैं कि इकॉनमी जो है यानी अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था से सामाजिक विकास हो रहा है और इससे देखो समाज में वर्ग और वर्ग की स्थिति आ रही है और वर्ग संघर्ष देखने को मिल रहा है। तो क्या हम लोग ये भी जांचने परखने की कोशिश करें क्या वर्तमान समाज में इकॉनमी के कारण ही जो कि वर्ग संघर्ष है देखने को मिलता है। इन ये दो बातें जो कि हम यहाँ पे आज इसका विश्लेषण करेंगे, देखने के समझने की कोशिश करेंगे। पहला कि सामाजिक परिवर्तन में इकॉनमी का क्या रोल है, दूसरा वर्ग संघर्ष में इकॉनमी का क्या रोल है या कितनी प्रासंगिकता है आज भी, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखो मार्क्स लिखते हैं, मार्क्स द्वारा प्रस्तुत ऐतिहासिक भौतिकवाद की अनेक आलोचनाएं की गई हैं, कुछ और कुछ विद्वानों द्वारा वर्तमान समाज में इसकी प्रासंगिकता को लेकर कई वाद विवाद उठाए गए हैं, जिनके आलोक में इस सिद्धांत की वर्तमान प्रासंगिकता का परीक्षण इस सिद्धांत में निहित मान्यताओं के संदर्भ में किया जा सकता है। अब देखो यहाँ पे बोला जा रहा है, यही थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं, हाँ, कि यहाँ पे देखो कहा जा रहा है कि ऐतिहासिक भौतिकवाद की मान्यता है कि अर्थव्यवस्था या उत्पादन प्रणाली ही वह प्रेरक तत्व है जो सामाजिक परिवर्तन को या इतिहास को आगे बढ़ाता है। यहाँ पे देखो ऐतिहासिक भौतिकवाद की क्या मान्यता है कि अर्थव्यवस्था ही देखो सामाजिक परिवर्तन के लिए जिम्मेदार कारक है या मुख्य कारक है। तो इस तरह की बात की जा रही है। तब इसका देखो वर्तमान समय में इसका परीक्षण विश्लेषण करते हैं, क्या ये वर्तमान समय में सही बात है, ऐसा क्या अभी भी देखने को मिलता है। तो देखो सबसे पहले इसके विरोध में, इसके विरोध में, इस तर्क के विरोध में जो कि गुन्नार मिर्डल जी आते हैं, ये बोलते हैं कि इन्होंने बताया कि आज जो राज्य है, यानी जैसे आपका जो सरकार, सरकारें होती है, गवर्नमेंट होती है, राज्य, ठीक है, राज्य एक ऐसा महत्वपूर्ण साधन है जो वर्तमान सामाजिक परिवर्तन एवं विकास हेतु प्रमुख रूप से उत्तरदायी है। कहने का मतलब जो गुन्नार मिर्डल जी हैं वो कहते हैं ऐसा नहीं कि जो आपका अर्थव्यवस्था है वो सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारक है। गुन्नार मिर्डल जी मानते हैं कि जो राज्य है यानी जो स्टेट है वो मुख्य कारक है सामाजिक परिवर्तन एवं सामाजिक विकास के लिए उत्तरदायी है, एक महत्वपूर्ण साधन है। देखो कैसे आगे ये बता रहे हैं कि राज्य देखो लोक कल्याणकारी राज्य के उद्भव के साथ राज्य द्वारा आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप ने विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था एवं सामाजिक संरचना में परिवर्तन को संभव बनाया। यानी कि जो देखो जो आपका जो राज्य है वह देखो कैसा आज उसका स्वरूप देखने को मिलता है, कल्याण कल्याणकारी राज्य के रूप में देखने को मिलता है। और ये जो राज्य है वो आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप कैसे, जैसे आर्थिक गतिविधि के संबंध में कुछ नीतियाँ वगैरह बना के उसमें सुधार करके आर्थिक गतिविधियों में जो कि सुधार करके जो कि आर्थिक विकास को संभव बनाया है, जिसके कारण जो कि सामाजिक संरचना में परिवर्तन हमको देखने को मिलता है। तो यानी कहने का मतलब गुन्नार मिर्डल क्या है कि राज्य एक प्रमुख कारक है जो सामाजिक संरचना या समाज में परिवर्तन को निर्धारित करता है, ना कि आर्थिक व्यवस्था। तो इस तरह से ये जो गुन्नार मिर्डल बताते हैं वर्तमान संदर्भ में। देखो इसी को और एक्सप्लेन करके बताया जा रहा है कि जैसे देखो 1991 की जो आर्थिक नीति गवर्नमेंट आई थी, इसी कारण देखोगे तो हमारा जो आर्थिक विकास हमको देखने को मिला और इससे देखो देखोगे तो सामाजिक संरचना में भी परिवर्तन हमको देखने को मिला है। सामाजिक जो संरचना में परिवर्तन हुआ किस कारण, आर्थिक नीति के कारण, ये किस, लेकिन ये आर्थिक नीति कौन लाया, राज्य जो कि लेके इसको लाया था। तो इस वजह से बोला है कि राज्य एक की रोल निभाता है सामाजिक संरचना में परिवर्तन के लिए, ठीक है। अब देखो अब सेकंड दूसरे कौन आते हैं इसके विरोध में, मार्क्स ने जो कहा था कि उत्पादन प्रणाली सामाजिक परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन करता है, तो उसके विरोध में देखो आते हैं कौन, डेनियल बेल और माइकल फूको। डेनियल बेल और माइकल फूको जैसे आधुनिक समाजशास्त्रियों ने वर्तमान समाज को ज्ञान समाज के रूप में देखा है। यानी बोला कि वर्तमान जो सोसाइटी है वो नॉलेज सोसाइटी है, ज्ञान समाज के रूप में देखा है, जहां ज्ञान एवं शिक्षा की भूमिका सामाजिक परिवर्तन में निर्णायक होती है। जैसे उदाहरण के तौर पर बताया कि आज आधुनिक शिक्षा ने ही जहां परंपरागत सामाजिक मान्यताओं को कमजोर करके समाज को आधुनिकता की दिशा में आगे बढ़ाया है। तो यानी जो आपका डेनियल बेल और माइकल फूको वो बताते हैं कि जो ज्ञान है, नॉलेज या एजुकेशन है, शिक्षा है, उसने जो कि सामाजिक परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और देखो जो आधुनिक आधुनिक शिक्षा है उसी ने देखो परंपरागत जो समाज है उसकी मान्यता को कमजोर करते हुए आधुनिक समाज की नींव रखी है। तो ये तो काफ़ी हद तक देखोगे सही है कि आधुनिक शिक्षा की वजह से जो हमने जो कि परंपरागत समाज को छोड़ते हुए आधुनिक समाज की ओर अग्रसर हम लोग हुए हैं। तो इस आधार पर डेनियल बेल जी बोलते हैं कि अर्थव्यवस्था नहीं बल्कि जो नॉलेज है वो जो कि सामाजिक परिवर्तन में मुख्य भूमिका निभाता है। अब देखो इसी तरह देखोगे आप तो वेबर वेबर ने सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में धर्म की भूमिका का विश्लेषण किया है। प्रोटेस्टेंट आचार्य एवं पूंजीवाद की आत्मा इनकी एक जो स्टडी थी उसमें इन्होंने बताया कि सामाजिक परिवर्तन के लिए जो मुख्य कारक, मुख्य भूमिका किसकी होती है, धर्म की होती है। धर्म जो सामाजिक मूल्यों को नियंत्रित करता है और सदस्यों की गतिविधियों को एक दिशा प्रदान करता है तथा यह आज भी समाज के आर्थिक एवं सामाजिक विकास में निर्णायक भूमिका अदा कर रहा है। इस बात की पुष्टि अगर आप देखोगे तो इस्लामिक देशों एवं ईसाई देशों में सामाजिक आर्थिक विकास में भिन्नता के रूप में की जा सकती है, जिसके लिए इन धर्मों में विद्यमान तार्किकता एवं रूढ़िवादी मान्यताओं को एक कारक के रूप में स्वीकार किया जाता है। तो यानी यहाँ पे जो मैक्स वेबर जी है वो देखो धर्म को एक मुख्य कारक मानते हैं किसके लिए, जो सामाजिक गतिविधि हो रही है समाज में, जो भी गतिविधि हो रही है उसको देखो दिशा निर्देश कौन दे रहा है, धर्म दे रहा है। और धर्म ही देखो देखोगे तो अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान दिया है अर्थव्यवस्था के विकास में। ये कैसे, ये इनका जो प्रोटेस्टेंट आचार्य पूंजीवाद की आत्मा की स्टडी है उसमें बताया गया कि किस तरह से जो आपका प्रोटेस्टेंट धर्म है वो देखो इकोनॉमी को इंकरेज करता है, प्रोटेस्टेंट धर्म की बातें को। तो ये मैक्स वेबर वाला हमने जो कि डिटेल से काफ़ी दिखाया, अगर चाहिए तो आप वीडियो देख लीजिए, प्ले लिस्ट में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे वेबर बोलते हैं कि अर्थव्यवस्था नहीं, धर्म जो कि मुख्य भूमिका निभाता है सामाजिक संरचना के परिवर्तन में, राइट। तो ये बातें हमने यहाँ पे देख ली। और जैसे तो यहाँ पे देखो बताया बताया जाता है कि इस्लामिक देशों में देखोगे तो आज आप देखो जो जितने अरब कंट्री वो इस्लाम को काफ़ी फॉलो करते हैं, तो वहाँ के रूल रेगुलेशन आज भी देखोगे जो आपका इस्लाम का रूल रेगुलेशन है उसी के आधार पे जो कि काफ़ी हद तक चल रहा है। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि ये कि, कि, इस तरह के समाज के नियंत्रण किसके हाथ में आ रही है, धर्म के हाथों में देखने को मिल रही है। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट में बोला जा रहा है कि आज का युग अगर आप देखोगे तो किसका युग है, मीडिया का युग है, खासकर सोशल मीडिया का काफ़ी ज़्यादा जो कि युग है। और वैश्विक वैश्वीकरण भी है, वैश्वीकरण के वर्तमान युग में सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन भी में इसकी भूमिका भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो रही है। यानी कहने का मतलब जो आज का युग मीडिया का युग है और जो वैश्वीकरण का युग है, इस युग में देखोगे तो समाज में देखो सांस्कृतिक सांस्कृतिक परिवर्तन बहुत तेजी से हो रहा है, एक दूसरे के कल्चर आदान प्रदान हो रहे हैं, कहीं कहीं एक कल्चर जो कि दूसरे कल्चर पे हावी होता जा रहा है। जैसे आप इंडिया में देख लो, इंडियन कल्चर जो कि थोड़ा से नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है और वेस्टर्न कल्चर जो कि इंडियन कल्चर पर हावी होते हुए दिखे जा रहे हैं। यानी कि इस तरह समाज में क्या हो रहा है, कल्चर के आधार पर परिवर्तन हमको देखने को मिला है, जो किसके कारण हो रहा है, अर्थव्यवस्था के कारण नहीं हो रहा है, बल्कि वो देखो आपका जो सोशल मीडिया का युग है, वैश्वीकरण का युग है, उसके कारण जो कि ये देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से कहा जाए कि अर्थव्यवस्था जो कि सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए मुख्य उत्तरदायी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हमने देखो विभिन्न आधार पर देखा कि किस तरह सामाजिक परिवर्तन के लिए जो कि भिन्न भिन्न कारक जैसे एजुकेशन, धर्म, नॉलेज, ठीक है, ये सब चीज़ें हमने देखा कि किस तरह से, और राज्य, एक राज्य भी पॉइंट देखा था कि किस तरह से ये सभी जो कि सामाजिक परिवर्तन में मुख्य भूमिका निभाते हैं। अब देखो जैसे हमने बोला कि यहाँ पे दो पॉइंट पर इनकी आलोचना करेंगे। पहला पहला क्या था कि अर्थव्यवस्था सामाजिक परिवर्तन होता है, इसकी आलोचना करेंगे, इसका या समकालीन संदर्भ में देखेंगे क्या क्या विशेषता रही है या फिर कैसे ये जो कि अभी जो कि अभी जो कि इसका प्रचलन है, ठीक है। सेकंड हमने बात किया था कि जो इन्होंने बोला था कि अर्थव्यवस्था सामाजिक विकास होता है, सामाजिक विकास के बाद जो कि सामाजिक विकास जब चरम पे होता है तो तनाव और संघर्ष की स्थिति देखने को मिलती है, यानी कि अर्थव्यवस्था जो कि वर्ग संघर्ष की स्थिति उत्पन्न करता है। तो अब इसका देखेंगे समकालीन संदर्भ में कैसे इसका महत्व आज है या नहीं है, ठीक है। इस बात की आलोचना भी की जाती है। देखो इनके तो बोला जाए कि मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकवाद का सिद्धांत इतिहास को शोषण एवं वर्ग संघर्ष के रूप में देखता है, जिसका कारण उत्पादन प्रणाली एवं उत्पादन संबंधों में निहित अंतर्विरोध एवं तनाव होता है। यानी कि उत्पादन प्रणाली होगा, उत्पादन प्रणाली में जो लोग हैं जैसे मजदूर और मालिक है, तो इनके बीच में कुछ ना कुछ संबंध होगा, तो इन संबंधों में जो कि तनाव और, और संघर्ष देखने को मिलता है।
तो अब देखो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऐसा जो कि कार्ल मार्क्स का मानना है, ठीक है। मार्क्स की यह धारणा भी वर्तमान समाज की यथार्थता के केवल एक पक्ष को दर्शाती है। वेबर के अनुसार वर्तमान समाज का आधार क्या है, तार्किकता है। यह सहयोग एवं पारस्परिक निर्भरता पर आधारित है तथा आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक सभी क्षेत्रों में आज विभिन्न देशों एवं समाजों के बीच सहयोग दृष्टिगत होता है। यानी कि जैसे मार्क्स बोलते थे कि जो आ, समाज है वो जब उसका विकास होता है वो अपने चरम पर होता है तो वहाँ पर सामाजिक संबंधों में तनाव हमको देखने को मिलता है, वर्ग संघर्ष की स्थिति देखने को मिलता है। लेकिन वेबर जी क्या बोलते हैं, ये केवल एक पक्ष को दर्शा रहा है क्योंकि आज वर्तमान देखोगे वो तार्किकता पर आधारित है, सहयोग और पारस्परिक निर्भरता पर आधारित है। जहाँ पर सहयोग देखोगे आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक सभी क्षेत्रों में जो कि सहयोग हो रहा, सहयोग देखने को मिला है। इसका उदाहरण आप देखो, जैसे जो विभिन्न देशों के संगठन बन रहे हैं, जैसे यूरोपीय यूनियन है, आसियन है, आपका ब्रिक्स है जिसमें इंडिया वगैरह सब शामिल है। अब बड़े स्तर पर देखोगे तो यूनाइटेड नेशन आप देखो जहाँ पे सभी देश जो कि कोऑपरेट वगैरह करते हैं, कोई भी लीगल कोई भी लीगल एक्शन वगैरह ली जाती है वर्ल्ड लेवल पे, जैसे डब्ल्यू टी ओ वगैरह भी हो गया। तो ये सब चीज़ें आप इसका एग्जाम्पल दे सकते हो जहाँ पे कोऑपरेशन हो रहा है, ना कि वर्ग संघर्ष देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आगे बोला जा रहा है, जहाँ तक संघर्ष एवं शोषण का सवाल है कि वर्तमान समाज में यह भी केवल आर्थिक तत्वों पर आधारित नहीं है। यानी जो संघर्ष और शोषण की बात की, की थी कार्ल मार्क्स ने, उन्होंने बोला कि आर्थिक आधार पर ये संघर्ष और शोषण हो रहा है। तो यहाँ पे देखो आलोचक बोलते कि ऐसा नहीं कि केवल आर्थिक आधार पर ही हो रहा है, बल्कि एक वर्तमान समाज में जो संघर्ष और शोषण है उसके और भी कारक है। कौन कौन से कारक है, जैसे यहाँ देखो बताया कि तमिल श्रीलंका में देखोगे, श्रीलंका में देखोगे तो तमिल सिंहली, पाकिस्तान में शिया सुन्नी, इराक में शिया सुन्नी, भारत में हिंदू मुस्लिम या नागा नागा कुकी के बीच होने वाले संघर्ष, या अमेरिका में प्रजाति प्रजातीयता के आधार पर होने वाला संघर्ष, और भारत में जाति आधार पर होने वाले संघर्ष, वर्तमान समाज में शोषण और संघर्ष के पीछे धर्म, जाति, निजाति तत्वों की प्रमुख भूमिका देखने को मिलती है। इन तरह इस तरह के संघर्ष में कहीं भी आर्थिक योगदान हमको देखने को नहीं मिलता और इस तरह के संघर्ष भी आज जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने को हमको मिलते हैं, जिसके जिसके पीछे क्या मुख्य कारक है, अर्थव्यवस्था के धर्म है, जाति है, निजाति तत्व है, वो अन्य चीज जो कि सामाजिक कारक फैक्टर है जो इस तरह के जो कि वर्ग संघर्ष हमको देखने को मिलता है। तो इस आधार पर इनके वर्ग संघर्ष की जो कि आलोचना की जाती है, बताया जाता है कि वर्तमान संदर्भ वर्तमान संदर्भ में ये उतना प्रासंगिक नहीं है। फिर देखो आगे बोला जाता है कि ऐतिहासिक भौतिकवाद की यह मान्यता कि आर्थिक विकास के साथ साथ शोषण बढ़ता जाता है, वर्तमान समाज में पूरी तरह से लागू नहीं होता। देखो ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या बताता है कि जैसे जैसे आर्थिक विकास होगा, यानी विकास अपने क्लाइमेक्स पर होगा, तो जो शोषण की स्थिति वो बढ़ता जाएगा और इससे जो कि वर्ग संघर्ष की स्थिति बन जाएगी। लेकिन बोला जाए कि वर्तमान समाज में यह पूरी तरह से लागू नहीं होता है। कुछ हद तक यह सही है कि आधुनिक पूंजीवाद ने आर्थिक विषमता में वृद्धि की, यानी कि आर्थिक असमानता जो उसमें वृद्धि तो देखने को मिली है, परंतु दुनिया के लगभग सभी देशों में आर्थिक विकास के साथ साथ निम्न वर्गों का विकास भी हुआ है और मध्य वर्ग का मध्यम वर्ग का भी विस्तार हुआ है। यानी कि हम कहा जाए कि ऐसा नहीं कि आर्थिक विकास के साथ साथ शोषण होगा, बल्कि आर्थिक विकास के साथ साथ आप देखोगे तो दुनिया भर में के देशों में देखोगे तो जो आपका निम्न वर्ग है उनका भी विकास उनके साथ साथ हुआ है और मध्यम वर्ग का भी काफ़ी तेज़ी से विस्तार हमको देखने को मिलता है। फिर आगे देखो गोल्डथॉर्प, गोल्डथॉर्प अपने अध्ययन में बताते हैं एक सेकंड, थोड़ा सा ये धुंधला हो गया, ठीक है, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। तो जो गोल्डथॉर्प है वो क्या बताते हैं, गोल्ड गोल्डथॉर्प ने अपने अध्ययन में इस प्रक्रिया को बुर्जुआकरण के रूप में व्यक्त किया। यानी जो जैसे कि, जैसे कि क्या हो रहा है कि अगर यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो बात की जा रही थी कि आर्थिक विकास के साथ साथ निम्न वर्गों का भी विकास हो रहा है, जो निम्न वर्ग मध्यम वर्ग का भी विस्तार हो रहा है, तो इसको गोल्डथॉर्प ने क्या नाम दिया, बुर्जुआकरण का नाम दिया। फिर देखो एडम जो प्रिजोवास्की है, इन्होंने भी स्वीकार किया कि आधुनिक समाज में शोषण में कमी आई है तथा आज आधुनिक पूंजीवादी समाजों में क्रांति अंतिम विकल्प नहीं है। यानी कि आज हमको देखो कैपिटल जो सोसाइटी है वहाँ पर क्रांति हो ऐसा अंतिम विकल्प नहीं है सामाजिक परिवर्तन के लिए, बल्कि सामाजिक परिवर्तन आराम से भी हो जाते हैं, शांति में, जो शांति में आंदोलन वगैरह होता है उसके थ्रू भी हो जाते हैं। आज भारत में प्रति व्यक्ति आय, साक्षरता दर, जीवन स्तर, स्वास्थ्य स्तर में देखोगे तो काफ़ी वृद्धि हुई है और गरीबी बेरोजगारी में कमी आई है, जो मार्क्स के उपरोक्त मान्यताओं के भिन्न है, काफ़ी अलग देखने को मिलता है। यानी भारत के संदर्भ में बता दें कि भारत में भी इस तरह से देखोगे तो निम्न वर्ग का भी विकास हमको देखने को मिल रहा है। फिर देखो यहाँ पर कहा जाए कि मार्क्स की यह मान्यता कि आर्थिक तत्वों में विद्यमान अंतर्विरोध, संघर्ष और क्रांति को उत्पन्न कर समाज का आमूलचूल परिवर्तन करेगा, यह आज भी अप्रासंगिक लग रहा है। यानी कहा जाए कि जैसे मार्क्स बोलते हैं कि आर्थिक तत्वों में जो अंतर्विरोध है उससे देखो संघर्ष होगा, क्रांति होगा, तो यह आज जो जिसके कारण जो कि समाज में आमूलचूल परिवर्तन होगा, तो ये आज अप्रासंगिक लग रहा है। आज पूंजीवादी देशों द्वारा क्रांति के विकल्प को अस्वीकार कर दिया गया है और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वैश्विक अर्थव्यवस्था का रूप ग्रहण कर रही है। यानी कि पूंजीवादी व्यवस्था किसी एक समाज में नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में हो चुकी है वैश्विक अर्थव्यवस्था के रूप में। जैसे आज देखो W T O, W T O इसी का एग्जाम्पल है। यहाँ पे एक सौ इक्यावन देश जो कि पूंजीवाद, लगभग देखो इसमें मैक्सिमम देश पूंजीवादी देश है जो कि पूरे देश में जो कि एक तरह से वैश्विक अर्थव्यवस्था के रूप में काम कर रहे हैं। और एग्जाम्पल देखो सोवियत संघ और जो चीन है, ये देश देखो साम्यवादी देश के काफ़ी करीब थे, साम्यवादी विचारधारा के काफ़ी करीब थे, लेकिन इनकी अपनी अर्थव्यवस्था जो वो देखोगे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर परिवर्तित होती जा रही है। खासकर चीन में देखोगे तो काफ़ी तेज़ी से जो कि पूंजीवाद अर्थव्यवस्था की ओर ये अग्रसर होती जा रही है। यानी इस, इससे यह बात प्रमाणित होता है कि जो मार्क्स ने बोला कि अंतिम जो समाज का इतिहास होगा वो कैसा होगा, साम्यवाद होगा, इसके बाद कोई समाज का विकास नहीं होगा, तो ये गलत है। अंतिम सम, समाजवाद जो कौन सा है आपका, उदार पूंजीवाद का समाज होगा। जैसा कि फ्रांसीसी फुकुयामा ने द, इनकी जो बुक थी द एंड ऑफ हिस्ट्री, इसमें इन्होंने कहा था कि जो अंतिम समाज होगा वो कैसा होगा, उदारवादी पूंजीवाद समाज होगा। ठीक है, फिर देखो एक मार्क्सवादी है, वर्तमान समकालीन मार्क्सवादी, किस, इनका क्या नाम है, रोनाल्ड एरॉनसन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये भी देखिएगा। रोनाल्ड एरॉनसन जो कि स्वयं मार्क्सवादी है, वो स्वयं कहते हैं कि ऐतिहासिक भौतिकवाद का को व्यवहारिकता के संदर्भ में बिल्कुल स्वीकार नहीं किया जा सकता, यानी इसको अस्वीकार कर दिया गया है रोनाल्ड एरॉनसन द्वारा, जो कि स्वयं मार्क्सवादी है। ये बोलते हैं कि जो ऐतिहासिक भौतिकवाद इसको व्यवहार में आज नहीं देखा जा सकता। फिर देखो यहाँ पे बोला है कि उपरोक्त सभी तर्क ऐतिहासिक भौतिकवाद को केवल एक पक्ष को दर्शाते हैं। अब देखो यहाँ पे कंक्लूजन की बात की जा रही है, ठीक है, ये हमने देख लिया कैसे कैसे बोला जा रहा है कि जो मार्क्स का जो सिद्धांत है वो आज कैसे जो कि प्रासंगिक नहीं है, बल्कि उसके पीछे उसके पीछे अर्थव्यवस्था नहीं बल्कि और भी कारण है, ठीक है, वो हमने काफ़ी डिटेल से देखा। तो अब देखो यहाँ पर कंक्लूजन की बात आती है कि उपरोक्त सभी तर्क ऐतिहासिक भौतिकवाद के केवल एक पक्ष को दर्शाते हैं, जिनके आधार पर इसे बिल्कुल अप्रासंगिक मान लेना तर्कसंगत नहीं है। आज भी इसके कई आयाम ऐसे हैं जो इनकी प्रासंगिकता को पुष्ट करता है। अब देखो यहाँ पर बताया जा रहा है कि कैसे जो कि मार्क्स के जो सिद्धांत है आपका ऐतिहासिक भौतिकवाद, यह आज भी जो कि अपने, अपने जो इसके एक पक्ष है, ये इसके मतलब आज भी इसकी इसकी प्रासंगिकता हमको देखने को मिलती है। कैसे अब यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू समझो, देखो बताया जाए कि 1991 में भारत सरकार द्वारा अपनी आर्थिक नीति में किए गए परिवर्तन या विश्व के अन्य देशों द्वारा डब्ल्यूटीओ के संदर्भ में किए गए आर्थिक बदलाव ने इन देशों को आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, कानूनी सभी पक्षों को क्रांतिकारी रूप से बदल दिया और राज्य पर अर्थ का प्रभाव आज स्पष्ट रूप से दृष्टिगत हो रहा है। यानी यहाँ पे देखो कहा जा रहा है कि जो 1991 का रिफॉर्म, अगर भारत के संदर्भ में देखोगे तो उन्नीस सौ इक्यानवे का जो रिफॉर्म था, भारत का आर्थिक रिफॉर्म था, अर्थव्यवस्था में जो रिफॉर्म हुआ था, सुधार होता, उससे काफ़ी ज़्यादा जो भारतीय समाज में परिवर्तन हमको देखने को मिला है। ऑब्वियस बात है, बिल्कुल सही है। इससे देखो जो आपका IT sector Bharat में काफ़ी डेवलप हुआ, जिससे मध्यम वर्ग की संख्या काफ़ी तेज़ी से भारत में बढ़ गई है। तो ये इस तरह की चीज़ें हमको देखने को मिल रही है। और साथ ही देखो यहाँ पर बोला जा रहा है कि डब्ल्यूटीओ जहाँ पे वैश्विक अर्थव्यवस्था के रूप में काम किया जा रहा है, सभी देश आपस में किस आधार पर जुड़े हैं, वैश्विक अर्थव्यवस्था के आधार पर जुड़े हैं, सामंजस्य के साथ काम कर रहे हैं। तो ये भी देखो इस तरह की बातें हमको देखने को मिली है। लेकिन W T W T O के कई ऐसे निर्णय हैं जिसके कारण विभिन्न देशों के सामाजिक, कानूनी सभी पक्ष जो कि उसमें परिवर्तन हमको देखने को मिला है। फिर आके देखो बोला है कि भारतीय राजनीति में जो इंडियन पॉलिटिक्स है उसमें देखो अंबानी, विजय माल्या, राहुल बजाज जैसे उद्योगपतियों को का सक्रिय भागीदारी और राज्य की नीतियों पर उनके हितों के पक्ष में दिखाई देने वाला उनका प्रभाव, जैसे द्वितीय श्रम आयोग की रिपोर्ट भी बताती है, आज भी इस सिद्धांत की प्रासंगिकता को प्रदर्शित करता है। यानी कि यह सिद्धांत कैसे आज भी प्रासंगिक है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो इंडियन पॉलिटिक्स है, ठीक है, पॉलिटिक्स में देखोगे बड़े बड़े उद्योगपति जा रहे हैं, जैसे अंबानी, विजय माल्या, राहुल बजाज, ये जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं, यानी इनका मुख्य काम क्या है, अर्थव्यवस्था से प्रोडक्शन करना, लाभ कमाना। तो ये बड़े बड़े उद्योगपति देखो भारतीय राजनीति में शामिल हो रहे हैं, यानी एक तरह से देखो भारतीय राजनीति को ये इम्पैक्ट कर रहे हैं। जैसे बोला गया था ना कि अर्थव्यवस्था जो कि विभिन्न सामाजिक अंगों को इम्पैक्ट करती है, तो वही बताया जाए कि ये अर्थव्यवस्था देखो कैसे भारतीय राजनीति को इम्पैक्ट कर रही है। तो वही बात यहाँ कह रहे हैं, इसी आधार बोला है कि इसकी प्रासंगिकता आज भी हमको देखने को मिलती है। विकासशील समाजों में नई आर्थिक नीतियों ने आर्थिक विषमता को बढ़ाकर कई रूपों से वर्ग संघर्ष को बढ़ा दिया है। यानी विकासशील देशों में देखोगे तो जो नई नई इनकी आर्थिक नीतियाँ, आर्थिक सुधार हुए, उससे देखोगे तो आर्थिक विषमता काफ़ी तेजी, काफ़ी बढ़ गई। यानी कि कुछ अमीर लोग ही जो हैं कि बहुत, जिनके पास बहुत अधिक संपत्ति, जैसा कि 2017 का ऑक्सफेम का रिपोर्ट मुझे याद आता है, जहाँ पे बोला गया कि एक परसेंट भारतीय धनी लोगों के पास भारत की अट्ठावन परसेंट संपत्ति है। ठीक है, यानी जो एक परसेंट धनी लोग हैं उनके पास कितनी संपत्ति, अट्ठावन परसेंट तक जो कि संपत्ति वो भारत की रखे हुए हैं। यानी इससे क्या हो रहा है, आर्थिक विषमता ही तो बढ़ रही है, है ना।
तो वही बात बताया जाए कि जो विकासशील समाज है वहाँ पे देखो आर्थिक विषमता बढ़ रही है, जिसके कारण आपको वर्ग संघर्ष देखने को मिलेगा। जैसे देखो यहाँ पे 2005-6 की बात है या 2002 की बात है, जहाँ गुड़गांव की बात की जा रही है, गुड़गांव के होंडा कंपनी में होने वाला संघर्ष, एमसीसी पीडब्ल्यूजी या बिहार में हो रहे जातीय संघर्ष या अनेक क्षेत्रीय आंदोलन के पीछे आर्थिक विषमता एक प्रमुख कारक के रूप में किया जाए। जैसे देखो विभिन्न आज खासकर देखो जहाँ पे संघर्ष हो रहा है या फिर जहाँ पे जो कि बहुत ज़्यादा जो कि तनाव या जातीय संघर्ष वगैरह जो भी संघर्ष हो रहे हैं वो देखोगे ऐसे जहाँ पे हो रहे हैं वो ऐसे जिले या राज्य देखो काफ़ी पिछड़े हुए हैं, वहाँ पे आर्थिक स्थिति काफ़ी अच्छी नहीं है, विकास है नहीं, इस वजह से वहाँ पर जो कि तनाव संघर्ष की स्थिति देखने को मिली। अब वो तनाव संघर्ष जातीय आधार पर भी हो सकता है, निजातीय आधार पर भी हो सकता है, किसी भी कारक के आधार पर हो सकता है, लेकिन उसका मुख्य कारक उसके उन सबके पीछे एक मुख्य कारक देखोगे तो क्या है, आर्थिक आर्थिक गतिविधि, यानी कि उस जिले या उस राज्य में आर्थिक गतिविधि काफ़ी धीमे है। जैसे देखो बिहार की बात की जा रही है, बिहार में अक्सर जाति संघर्ष देखने को मिलता है, यूपी में जाति संघर्ष देखने को मिलता है, तो इसके पीछे क्या है, आर्थिक कारक है, यानी कि वहाँ पर आर्थिक डेवलपमेंट अच्छा नहीं, इस वजह से इस तरह के संघर्ष देखने को मिलता है। एक प्रमुख एग्जाम्पल और आप भी देख लो, जैसे नक्सलिज्म, जो आप भारत में नक्सलिज्म देख रहे हो ये किसके अभाव में है, यानी कि अर्थव्यवस्था का सही से विकास सब जगह नहीं हो पाया, कहीं कम कहीं ज़्यादा हो गया है, तो जहाँ कम हुआ वहाँ पे नक्सलिज्म जो कि देखने को हमको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे छत्तीसगढ़, झारखंड देख लो, ये पिछड़े राज्य हैं और यहाँ पे नक्सलिज्म काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। इसी तरह देखो बताया जाए कि वैश्विक आतंकवाद या नेपाल में हो रही माओवादी संघर्ष आदि के मूल में आर्थिक पिछड़ापन, असमानता या गरीबी जैसे तत्व प्रमुख रहे, जो इस सिद्धांत की समकालीन प्रासंगिकता को दर्शाते हैं। यानी कि वर्तमान में कैसे मार्क्स का सिद्धांत जो कि अभी भी वैलिड है, वो इस बात को बताया जा रहा है कि आतंकवाद आतंकवाद में भी देखो कौन लोग शामिल होते हैं, जिनके पास पैसे की कमी होती है, जो युवा होते हैं उनको भड़का के उनका माइंड ब्रेन वॉश करके जो कि उनको अपने दल में शामिल करते हैं। क्यों? अब बोलते हैं कि हम आपकी फैमिली को पैसा देते रहेंगे, आप आप ज्वाइन हो जाइए। तो इस तरह से देखो आतंकवादी प्रमोट होता है अर्थव्यवस्था की कमी के कारण, यानी गरीबी वगैरह के कारण। और नेपाल में माओवादी संघर्ष भी देखने को मिला, आर्थिक पिछड़ापन, असमानता और गरीबी जैसे तत्व जो कि प्रमुख तत्व रहे हैं इन सब चीज़ों के संघर्ष के पीछे। ठीक है, तो मार्क्स ने ऐतिहासिक भौतिकवाद के सिद्धांत में इतिहास की अंतिम अवस्था के रूप में साम्यवाद को प्रस्तुत करके समाज के नीति निर्माताओं के समक्ष समकालीन सामाजिक व्यवस्था के नकारात्मक पक्षों को दूर करने और सामाजिक परिवर्तन की एक दिशा देने हेतु अभिप्रेरक विचारधारा के रूप में आज भी क्रियाशील है। यानी कहने का मतलब जो मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकवाद है, ये देखो एक स्टडी के लिए कि कैसे जो कि अर्थव्यवस्था से जो कि सामाजिक परिवर्तन हो रहा है या अर्थव्यवस्था के विकास के साथ साथ जो कि समाज का विकास हो रहा है तो उससे वर्ग संघर्ष हो रहा है। तो इस तरह की स्टडी के लिए जो कि एक जो कि आधार प्रदान किया है, जो कि अभिप्रेरक विचार के रूप में आज भी हमको देखने को मिलता है। ठीक है, इस प्रकार हम देखते हैं कि मार्क्स का यह सिद्धांत व्यवहारिक रूप में वर्तमान समाज पर भले ही पूरी तरह से लागू न होता है, परंतु एक विचारधारा, एक दृष्टिकोण या एक पद्धति शास्त्र के रूप में सामाजिक यथार्थता के कई महत्वपूर्ण पक्षों को उजागर करने में करके करने और उसके नकारात्मक पक्षों को दूर करने में आज भी सहायक है। जी हाँ, ये बिल्कुल सही पॉइंट है कि आज भी देखो अर्थव्यवस्था एक मुख्य कारक है सामाजिक तनाव संघर्ष के लिए। तो वही बताया जाए कि ये जो मार्क्स ने अपना ये सिद्धांत दिया है, ये एक पद्धति मतलब सामाजिक अध्ययन के पद्धति शास्त्र के रूप में, दृष्टिकोण के रूप में, विचारधारा के रूप में आज भी प्रासंगिक हमको देखने को मिल रहा है। ये टॉपिक आपका यहीं पे समाप्त होता है, काफ़ी अच्छा डिटेल्स टॉपिक था। अ, चलो धन्यवाद दोस्तों, जो भी सर मैं अभी तक चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाए। धन्यवाद दोस्तों।